नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। किडनी हमारे शरीर के लिए कितना महत्वपूर्ण कार्य करती है, ये बात किसी से छिपी नहीं है। अगर ओवरऑल हेल्थ की बात करें तो सबसे पहले किडनी का स्वस्थ होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर किडनी स्वस्थ नहीं होगी तो व्यक्ति कई तरह की गंभीर बीमारियों का शिकार हो जाता है। वहीं कई बार तो पूरी तरह से किडनी के फेल हो जाने का भी डर रहता है। बता दें कि किडनी फिल्टर हमारे शरीर की सफाई करती है और अगर किडनी फिल्टर खराब हो जाती है तो खून में गंदगी बढ़ने लगती है और किडनी खून को फिल्टर करना बंद कर देता है। कुछ ऐसे फूड्स हैं जो इसकी सबसे बड़ी वजह बनती है, इसलिए इन फूड्स का सेवन करने से बचना बेहद जरूरी है। तो आइए जानते हैं इन फूड्स के बारे में। किडनी फिल्टर खराब होने से बढ़ती है ये गंदगियां: uric acid, amino acid, sodium, अतिरिक्त पानी, अमोनिया, यूरिया, क्रिएटिनिन। अब बात करें अगर आपके गुर्दे की बीमारी है तो केले का सेवन भूल कर भी ना करें, क्योंकि इसमें पोटेशियम ज्यादा मात्रा में होता है, जिसकी वजह से किडनी फिल्टर खराब हो सकता है। छिलके के साथ आलू कभी ना खाएं। दरअसल आलू में पोटेशियम की काफी ज्यादा मात्रा होती है और इसका बहुत बड़ा हिस्सा छिलके में भी मौजूद होता है, इसलिए आलू के छिलके को साथ खाने से बचना चाहिए, वरना धीरे-धीरे ये किडनी को खराब कर सकता है। अगली आगे बात करें तो दाल, तो दाल के सेवन के लिए काफी अच्छी होती है, लेकिन इसकी ज्यादा मात्रा किडनी के फिल्टर के लिए बहुत बिल्कुल अच्छी नहीं होती। आपको बता दें कि एक कप पकी हुई दाल में करीब 730 मिलीग्राम पोटेशियम मिलता है। टमाटर या उसका पेस्ट, अब बता दें कि टमाटर या उसके पेस्ट शरीर में गुर्दा खराब करने वाले पोटेशियम को बहुत ज्यादा बढ़ा सकता है, इसलिए टमाटर या उसके पेस्ट के सीमित मात्रा में ही खाना चाहिए। एक मध्यम आकार के टमाटर में करीब 290 मिलीग्राम पोटेशियम होता है। आगे बात करें दूध या दही, तो किडनी के मरीजों को दूध और दही का सेवन कम से कम करना चाहिए, क्योंकि ऐसे उत्पादों में भी गुर्दा खराब होने वाला ये तत्व मौजूद होता है। डेयरी प्रोडक्ट में हमें दिन की जरूरी मात्रा का करीब एक चौथाई हिस्सा आराम से मिल जाता है। आगे है चिकन ब्रेस्ट। खराब किडनी के मरीज चिकन ब्रेस्ट का सेवन करने से बचें और हेल्दी व्यक्ति भी कंट्रोल में रखा है, और क्योंकि इसमें प्रोटीन बहुत बहुतायत मात्रा में होती है, लेकिन इसके साथ पोटेशियम भी होता है। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।